कि तो हम लोग एक आज एक An contracted One dimensional Librick a एक प्रोग्राम बनाएंगे इस क्रेशेंट पर आपको प्रोग्राम दिख रहा है प्रोग्राम का नाम राइट प्रोग्राम इन विजल बिसिक टूसरी चैनल 一 ऐन आ में इन वन ऊन वहाय एक और ड्द embray ं इन रहे में हमको किसी है इंडिविजुल एलिमेंट का नाम होगा A0, A1, A3, A2, A3 और A4 इसमें कुछ एलिमेंट से स्टोर कराएं मैंने 26395 अगर उने यूजर एक नमबर देता है 3 तो क्या 3 इस लिष्ट में है कि नहीं है यह में खोजना है इसमें सर्च करना है कि यह नमबर इस लिष्ट में है कि नहीं है तो देखा जाए तो इसमें जो इनपुट होगा वो एक नमबर होगा एक number हम input करेंगे और number input करने के बाद output में या तो found आएगा या तो not found आएगा clear है? तो इसका एक screenshot लेके ले लिजे हम ले लिए आगे बढ़ते हैं प्रोग्राम बनाएंगे question समझ में आगे होगा आपको तो visual basic open करते हैं और इसका program बनाना है तो सबसे पहले visual basic मैंने open कर लिया है visual basic open करने के बाद मैं इसका एक form इस तरीके से बना लिया font थोड़ा बढ़ा कर लेता हूँ तक यह आपको असानी से दिखाई दे font मैं यहाँ पर बढ़ा कर लिया हूँ और मैंने यहाँ font बढ़ा कर लिया है अब मैं यहाँ पर एक text box बनाऊँगा ताकि user एक number input कर सके और यहाँ पर एक level बना दिया ताकि उसको पता चले ठीक है तो level पर हम लिखेंगे enter a number enter a number और text box को हम blank कर लेंगे ठीक है और यहाँ पर एक command button बनाएंगे search नाम से क्योंकि हमको search करना है इस form को मैं फड़ा सा चोटा कर लेता हूँ form design हमारा ready है अब मैं यहाँ पर इसको run करता हूँ यहाँ पर लिखता हूँ 3 तो यहाँ पर click करते ही आएगा found or not found अभी code नहीं हुआ है इसलिए output नहीं दे रहा है clear है तो हम इसका code करते हैं code करने के लिए design mode में गए और search button पर double click कर देंगे code window open हो गई है सबसे पहले हमें carry बनाते हैं यहाँ पर dim a5 as integer और उसमें values इस्टोर करा देते हैं a0 में क्या value थी 2 2 a1 में क्या थी वैसे ही अब इसको देख लेते हैं कि क्या-क्या value थी 2 6 3 9 5 इसमें क्या-क्या value थी 2 6 3 9 5 तो a1 में क्या value इस है 6 a2 में है 3 a 9 और इसमें है 5 यह हमारा ready हो गया है यह हमारा array ready होगी है array की size है 5 और यह पांचों element को हमने store किया 2 6 3 9 5 यह 6 line का code run होते ही memory में ऐसा array create हो जाएगा पूरे group का नाम होगा a a0 में value होगी 2 इस तरीके से create हो जाएगा अब हमें user से यह number मागना है जिसों search कराना है तो मैं यहाँ पर एक और variable ले लेता हूँ dim as as integer और as की value जो है वो मैं text box 1 से ले लूँगा यानि कि इस text box में जो value दी जाएगी मानलो मैं यहाँ पर देता हूँ 3 तो यह value क्या होगी सीधा as में चले जाएगी अब मुझे चेक करना है कि as में जो value है वो इस list में है की नहीं है तो हम इसको search कराने के लिए loop का इस्तेमाल कर सकते हैं loop असानी से use करेंगे इसमें loop का इस्तेमाल करने के लिए हम यहाँ पर एक variable ले लेते हैं i अब यह loop के इस तरह से चलेगा for i equal to 0 to 4 0 to 4 क्यों चला क्योंकि जो इसका index value है वो 0 to 4 बढ़ रहा है 0 1 2 3 4 यह 0 to 4 चला है अब हम यहाँ पर चेक कराएंगे if a i equal to s यहाँ पर एक flag variable भी बना लेते हैं जो चेक करेगा integer नहीं यह boolean होगा ठीक है by default इसकी value के अरती है false रहती है अगर यह element मिल गया तो इसमें true हो जाएगा और यह loop चलते चलते पूरा loop last तक खतम हो गया और इसकी value false की false रही मतलब यह element हमें नहीं मिला है अब नीचे हम यहाँ पर चेक कर सकते हैं if flag equal to true sorry flag equal to true then message box element and और else में क्या होगा यह आपका code ready है ठीक है तो इस तरीके से हैं मैं font फ्रोट छोटा कर देता हूं ताकि एक ही screen पर आजाए यह आपका code है और यह की screen पर आगे है अब इसको run कर आते हैं एक बार फिर से समझेंगे मान लो मैं यहाँ पर एक number दिया 3 3 इस list में है क्या यह है यह है तो output क्या आएगा element found मैं चाहता हूं आप लोग इसका एक screenshot ले लो फिर मैं आगे बढ़ूँगा मैं दो सेकंड के लिए रोक रहा हूं screenshot ले लेना आप लोग साथी साथ अगर मैं यहाँ पर एक element देता हूं 33 और मैं इस list में 33 नहीं है इसलिए search पर क्लिक करते ही है यहाँ पर क्या आएगा element not found अब हम इसको देखते हैं इसकी working कैसे होती है एक बर और working देख लेते हैं इसकी working को देखने के लिए मैं इसको आपको थोड़ा कुछ इस तरीके से समझा देता हूं अब हम देखते हैं कि यह program work कैसे कर रहा है ठीक है यहाँ पर यह code दिख रहा है आपको यहाँ पर हम देखेंगे कि एक variable बना है array variable a वहाँ पर यह values store है two, six, three, nine, five और s एक variable है आई एक variable है text one में मैंने जो भी value दी है वो value जा रही है s में यानि कि मैंने यहाँ पर three दिया है तो s में फिलहाल क्या आगया होगा three s में आगया होगा three अब जो loop है वो zero से four चल रहा है ताकि यह सारे elements को index wise access कर सके पहली बार जब loop चलेगा तो इस i की value होगी zero तो वो इस से compare करेगा जूसरी बार loop में i की value होगी one तो वो इस से compare करेगा clear तो इस तरीके से वो सभी से compare करेगा पहली बार जो loop चलेगा तो s में value है three क्या three two के बराबर है nine तो flag true नहीं होगा अगला loop चला जाएगा इसकी value one हो जाएगी क्या three six के बराबर है नहीं अगला loop चला जाएगा क्या three three के बराबर है yes flag की value क्या हो जाएगी true हो जाएगी flag की value इसमें क्या हो जाएगी true true होने के बाद जब loop खतम होगा ततब चेक किया जाएके फ्लेक की वेल्यू ट्रू है कि फॉल्स है अगर फ्लेक की वेल्यू ट्रू है तो मेसेज आएगा element फाउन और नहीं है तो मेसेज आएगा element not पॉन्ट ठीक है आप लोग इसका एक screen shot ले लीजे उसके फिर तोगा तो मैं पूसता हुष झाल पूसता हुष